Hello everyone, welcome back to my channel. तो जी आज के वीडियो में हम सीखेंगे sleeves लगाना, बट यहाँ पर जो है मैं आपको ऊपर से sleeves लगाना बताऊंगी। जैसे हमें रेडीमेड कुर्ती में अलग से sleeves मिलती है लगाने के लिए, उस तरह से। तो जी उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी और आप लोगों को पसंद आएगी। पसंद आए और हेल्पफुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए फिर हम शुरू करते हैं। तो जी ये हमारी कुर्ती है जिस पर जो है हमें sleeves अटैच करनी है। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले जो ये इसका आर्म होल होता है हमारे सूट का, हमारी कुर्ती का जो आर्म होल होता है उसको हमने बिल्कुल अच्छे से ऐसे आगे पीछे जो फ्रंट और बैक साइड वाले आर्म होल को हम एक साथ ऐसे मिला लेंगे और इंची टेप से हम उसको मेजर करेंगे। ये देखिए इस तरह से घुमाते हुए इंची टेप को, तो आप लोग देख सकते हैं आपके सामने ये जो है हमारा सेवन इंच आया है, सात इंच आया है हमारा जो है आर्म होल। और अब हमने ये sleeves ली है, देख सकते हैं आप लोग, और इसका जो बॉटम है वो मैंने ऑलरेडी फोल्ड कर दिया है। और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं ये थोड़ा सा गहरा कटा हुआ कपड़ा है, क्योंकि जो हमारा फ्रंट साइड होता है वो हल्का सा गहराई में होता है sleeves का भी और सूट का भी। तो मैंने रख कर देख लिया है कि जो ये वाली sleeves है वो हमारे इस साइड की ही है। तो देखिए अब मैं अपनी sleeves को जो है इस तरह से ऐसे उल्टा करूंगी और इसको ऐसे डबल फोल्ड कर दूंगी। बिल्कुल अच्छे से आपने बिल्कुल सेंटर करके इसको अच्छे से डबल फोल्ड कर देना है। एंड देन इसके आर्म होल पर जो है मैं सेवन इंच पर निशान लगाऊंगी, क्योंकि जब हमने सूट का आर्म होल नापा था कुर्ती का तो वो भी हमारा सेवन इंच ही आया था। और जो हमारे sleeves का बॉटम है वो है टेन इंच, दस इंच, बट मैं यहाँ पर पाँच पर लगा रही हूँ क्योंकि ये डबल है, इसलिए जब हम इसे खोलेंगे तो ये दस ही हो जाएगा। और फिर इन दोनों निशानों को हमने ऐसे मिला देना है इस तरह से। और अब sleeves पर जो है हम इस तरह से ऐसे सिलाई लगा लेंगे। जो जो जैसे जैसे हमने निशान लगाया है सेम वैसे ही वैसे हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और जो मार्जिन है वो मेरे को थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो इसलिए मैं उसको कट कर कर निकाल दूंगी। तो जी हमने जो हमें मार्जिन एक्स्ट्रा लग रहा था ज़्यादा ही, तो मैंने उसको कट कर कर निकाल दिया है। और अब हम इसको ऐसे सीधा कर लेंगे। ये जो हमारी sleeves है वो बिल्कुल बनकर तैयार है, बस हमने इसे आर्म होल में अटैच करना है। और अब जो है हम अपनी कुर्ती लेंगे। तो जी ये हमारी कुर्ती है और मैंने इसको दोनों को सीधा सीधा रखा है, देख सकते हैं आप लोग, सीधा सीधा हमने रखना है। और अब अंदर से हमने इसको ऐसे पकड़ना है और सिलाई वाला साइड पकड़ेंगे हम इसका, और जो हमारी कुर्ती है उसका भी हमने सिलाई वाला साइड ही पकड़ना है और दोनों के सिलाई सिलाई वाले साइड को ऐसे मिला देना है, दोनों के आर्म होल को पकड़कर। और यहाँ से हमने इस पर सिलाई लगानी शुरू करनी है। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमारा आर्म होल है सूट, सूट का आर्म होल और हमारी जो sleeves का आर्म होल है, उन दोनों को हम ऐसे ही घुमा घुमा कर ऐसे मिलाते जाएंगे और इस पर सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से।
ये देखिए, इस तरह से हमने इसको सिलते जाना है। तो देखिए, अब जो है ये हमारा घूम नहीं रहा है तो मैं इसको सिलाई को यहीं पर ही छोड़ दूँगी। और अब ये देखिए, आधा हमारा सिल गया है और थोड़ा सा हमारा बचा है तो हमने इसको ऐसे उल्टा कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से। और फिर इन दोनों को ऐसे मिलाकर हम अगेन इस पर जो है सिलाई लगा देंगे। क्योंकि ये सीधे सीधे थे तो पलट नहीं रहे थे तो इसलिए हम इसको उल्टा कर लेंगे और जो हमारी सिलाई रह गई है उसको हम सिल लेंगे। हम हमेशा जो हमारी रेडीमेड कुर्तीज़ होती हैं उस पर ऐसे ही sleeves अटैच करते हैं। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए और खींचना नहीं है आपने, क्योंकि ये आर्मोल जो होता है यहाँ पर आड़ा कपड़ा होता है और आप खींचेंगे तो आपका आर्मोल छोटा बड़ा हो जाएगा। तो आपने खींचना नहीं है, बिल्कुल अच्छे से सहारे सहारे से मिलाते हुए आपने इस पर सिलाई लगानी है। तो जी देख सकते हैं आप लोग, मेरी सिलाई जो है वो लग गई है। और अब मैं आपको इसे सीधा कर कर दिखाती हूँ। ये देखिए, हमारी जो स्लीव है वो इसमें अटैच हो गई और कितनी फिनिशिंग के साथ हुई है ये भी देख सकते हैं आप लोग। बिल्कुल सिलाई से सिलाई जो है वो मिलनी चाहिए आपकी, तभी जो है आपकी sleeves में और सूट में दोनों में अच्छी फिनिशिंग आएगी। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से हमने इसको अटैच कर लिया है इसमें। अब जो हमारा सूट है, मैं आपको पहले पास से दिखा देती हूँ एक बार। इसकी फिनिशिंग आप लोग देख सकते हैं कि कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारी सिलाई लगी है। और अब इस साइड भी जो है मैं इसी तरह से अपनी sleeves अटैच कर लूँगी। तो जी देख सकते हैं आप लोग, अब मैंने दोनों साइड अपनी जो sleeves है वो अटैच कर ली है और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ हमारी sleeves जो है बनकर तैयार हुई है और बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है इसे लगवाना। अब आपको कभी भी अपनी रेडीमेड कुर्ती जो है टेलर को नहीं देनी पड़ेगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को समझ आई होगी वीडियो और हेल्पफुल होगी। समझ आई हो और हेल्पफुल हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और कोई वीडियो सजेशन हो तो नीचे कमेंट कर, कमेंट जरूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।